YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं धर्मशाला में विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है और कार्रवाई करते हुए एक नहीं बल्कि कई होटल मालिकों के नाम पर नोटिस जारी कर दिए हैं। और विभाग ने कहा था कि ये होटल सही तरीके से नहीं बनाए गए हैं और इनको तोड़ना होगा, लेकिन कुछ होटल जो कि पांच मंजिला बना दिए गए थे, उन होटलों की पांचवीं और चौथी मंजिल को तोड़ा जा रहा है। ये काम होटल मालिक खुद कर रहे हैं और पार्किंग भी इन लोगों ने बना ली है, जिससे अब इनकी सरकार से मांग है कि उनकी होटल चलाने का आदेश दिया जाए। इन लोगों ने बैंक से लाखों रुपयों का लोन लिया है और इसका भुगतान करने में भी वो असफल साबित हो रहे हैं। तो होटल मालिकों पर गाज गिरी है। आलीशान होटल अब टूटने लगे हैं। धर्मशाला की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। धर्मशाला में पहले भी कई बार शिकायतें आती रहती है, लोग जाम की वजह से परेशान रहते हैं। इसी वजह से प्रशासन की ओर से यह आदेश आया कि होटल को तोड़कर जो रास्तों पर होटल्स बने हैं उनको तोड़कर पार्किंग बनाई जाए। तो होटल मालिकों पर कहीं ना कहीं ये गाज गिरी है और आलीशान होटल अब टूटने लगे हैं। विभाग ने नोटिस जारी कर दिया है और ऐसे में होटल मालिक जो हैं वो लगातार परेशान होते हुए नजर आ रहे हैं और उनका कहना ये है कि उन्होंने होटल चलाने के लिए कई सारे लोन लिए थे जो वो चुकाने में सक्षम नहीं हैं। तो आलीशान होटलों को अब तोड़ने के आदेश दिए गए हैं विभाग के द्वारा। विभाग ने पहले से ही नोटिस जारी कर दिया था, पहले से ही चेता दिया था, लेकिन धर्मशाला में जितने भी स्थानीय निवासी हैं वो लगातार जाम की वजह से उन्हें दो चार होना पड़ता है और इस वजह से विभाग की ओर से नोटिस जारी किए गए कि जितने भी होटल अवैध रूप से चल रहे हैं या फिर रास्ते में बने हुए हैं उन्हें तोड़कर पार्किंग की सुविधा बनाई जाए ताकि स्थानीय लोग जाम से मुक्त हो सके। तो यहाँ पर लगातार होटल मालिक भी परेशान होते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं वो इस आदेश से नाराज भी हैं और उनका कहना ये है कि इस आदेश के बाद जो भी लोन उन्होंने लिया है वो उन्हें चुकाने में सक्षम नहीं होंगे, क्योंकि कई बड़े-बड़े लोन लिए हैं। होटल चलाना इतना आसान नहीं होता, ऐसा उनका कहना है और होटल तोड़कर पार्किंग बनाने के आदेश दिए हैं।